हेलो स्टूडेंट, वेलकम है आपका Success Plus Academy चैनल पे। आज हम पढ़ेंगे Balance of Payment के बारे में। Balance of Payment पढ़ना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि 1991 के क्राइसिस को Balance of Payment क्राइसिस भी कहा जाता है। अब इतना सा टर्म है Balance of Payment, जिसके पीछे 1991 का पूरा क्राइसिस हो गया, तो इसके बारे में जानना तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये हमारी हिस्ट्री नहीं, economics का, दोनों का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू होने से पहले आप हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर दें और आपको कोई भी नया वीडियो बनवाना हो, कोई भी टॉपिक हो आपके मन में economics का, तो आप हमें Instagram पे मैसेज कर सकते हैं। देखिए, Balance of Payment एक अकाउंट है, अकाउंट की एक एंट्री है जिसमें वो सारी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड होती हैं जो हमारी कंट्री दूसरी कंट्री के साथ करती है। All transaction which our country do to another country और एनी फॉरेन कंट्री, वो इसमें रिकॉर्ड होती है। ये एक फ्लो कॉन्सेप्ट है। फ्लो कॉन्सेप्ट का मतलब है कि ये पॉइंट ऑफ टाइम पे नहीं, पीरियड ऑफ टाइम पे रिकॉर्ड होता है। जैसे कि मान लो एक साल के लिए हो गया, एक पीरियड ऑफ टाइम के लिए। Double entry system, double entry system इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें क्रेडिट और डेबिट दोनों रिकॉर्ड होते हैं। अगर आपकी कंट्री में पैसा आ रहा है तो वो क्रेडिट है और पैसा जा रहा है तो वो डेबिट है। अब देखिए, Balance of Payment हमारी कंट्री के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मान लीजिए Balance of Payment दिखाता है कि हम दूसरी कंट्री के साथ कितना ट्रेड कर रहे हैं, क्या-क्या ट्रांजेक्शन्स कर रहे हैं। अगर ये ट्रांजेक्शन्स कम है और हमारी कंट्री सिर्फ इंपोर्ट ही करे जा रही है, एक्सपोर्ट नहीं कर पा रही है, तो इसका मतलब है हमारी इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी नहीं है। हमें अपनी ट्रेड पॉलिसीज़ में कुछ बदलाव लाने चाहिए, हमारी फिस्कल पॉलिसीज़ कैसी होनी चाहिए इसमें भी कुछ बदलाव आने चाहिए, हमारी इकोनॉमिक डीलिंग्स कैसी हैं, ये सब ये दर्शाता है। देखिए यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है, बस यही सब बताता है। और ये भी बताता है कि हमारी कंट्री की करेंसी की वैल्यू कैसी है, ठीक है। और देखिए Balance of Payment में तीन अकाउंट होते हैं, current, capital and error and omission. क्या करंट अकाउंट डालता है visible, invisible and unilateral transfers. Visible में आते हैं goods and services, invisible sorry visible में आते हैं गुड्स, इनविजिबल में आते हैं सर्विसेज, और यूनिलेटरल ट्रांसफर मतलब जब हम किसी को कोई गिफ्ट देते हैं या फिर सिंगल साइडेड पेमेंट करते हैं। ऑफकोर्स हम किसी को गिफ्ट देते हैं तो गिफ्ट के बदले में हम कुछ एक्सपेक्ट नहीं करते, कुछ लोग करते हैं लेकिन जनरली नहीं करते, तो वो यूनिलेटरल ट्रांसफर में आता है जिसमें हम सिंगल साइडेड पेमेंट ही करते हैं। Capital account is generally all about capital, जैसे कि इसमें आता है foreign investment, foreign loans and foreign exchange reserves. देखिए करंट अकाउंट को मैंने बताया invisible item, visible item, unilateral transfers, inflow and outflow of goods and services. Balance on current account, balance मतलब इसका अगर सरप्लस है, बैलेंस तो मतलब ये है कि डेबिट और क्रेडिट साइड दोनों इक्वल हो गई। अगर सरप्लस है इसका मतलब है क्रेडिट ज़्यादा है, डेबिट कम है। अगर डेफिसिट है इसका मतलब है डेबिट ज़्यादा है और क्रेडिट कम, मतलब कंट्री में पैसा आ नहीं रहा, जा ही रहा है।
अब देखिए बीओटी, बीओटी में हम इंक्लूड करते हैं ओनली करंट अकाउंट के विजिबल वाले फॉर्म, मतलब कि सिर्फ गुड्स का जो ट्रांजैक्शन होता है उसे बैलेंस ऑफ ट्रेड में इंक्लूड किया जाता है, बाकी के ट्रांजैक्शन वो तो बीओपी में होते ही हैं। इन सबको मिला दें करंट अकाउंट के तीनों को, invisible, visible and unilateral transfer, साथ में कैपिटल अकाउंट, तो तो पूरा बीओपी बनता है। और सिर्फ कैपिटल अकाउंट करंट अकाउंट के विजिबल गुड्स को ले तो बीओटी बनता है, बैलेंस ऑफ ट्रेड, ठीक है। कैपिटल अकाउंट मैंने बताया ही, purchase and sale of assets like lands and properties, that is non financial assets. Capital account जो है वो बेसिकली यूज होता है, मान लीजिए करंट अकाउंट में कोई डेफिसिट है तो हम उसे फाइनेंस कर सकते हैं, मान लीजिए उसमें कोई सरप्लस है तो हम उसे अब्जॉर्ब करवा सकते हैं कैपिटल अकाउंट से। कैपिटल अकाउंट में तीन चीज़ें आती हैं, मैंने आपको आगे भी बताया। अब देखिए मैंने आपको बताया था कैपिटल अकाउंट में तीन चीज़ें हैं, लोन, बोरोइंग, रिजर्व्स एंड जो भी हम फॉरेन से इन्वेस्टमेंट करते हैं। फॉरेन इन्वेस्टमेंट में दो चीज़ें हैं, एफडीआई एंड एफपीआई। जो एफडीआई होता है वो बेसिकली डील करता है नॉन फाइनेंशियल एसेट्स में। एसेट्स दो तरह के होते हैं, फाइनेंशियल एंड नॉन फाइनेंशियल। जो नॉन फाइनेंशियल एसेट्स होते हैं वो बेसिकली डील करते हैं, जो भी नॉन फाइनेंशियल एसेट्स हैं उनमें ये होता है कि हम यहाँ पे मान लीजिए लैंड हो गया, मान लीजिए बिल्डिंग हो गई, ये सब नॉन फाइनेंशियल एसेट्स में आता है। और फाइनेंशियल एसेट्स में आते हैं हमारे प्रॉपर्टीज़, हमारे शेयर्स, हमारा जो सिक्योरिटीज़ है और हमारे शेयर्स, प्रॉपर्टीज़ वगैरह, plants and equipment non financial assets में आते हैं। तो जो नॉन फाइनेंशियल एसेट्स हैं उससे डील करता है एफडीआई और सिक्योरिटीज़ एंड शेयर से डील करता है FPI. Balance of capital account में भी यही है सरप्लस, जिसमें इनफ्लो ऑफ कैपिटल अगर ज़्यादा है तो सरप्लस है और आउटफ्लो ऑफ कैपिटल ज़्यादा है तो डेफिसिट है। एरर एंड ओमिशन में मैंने आपको बताया जो भी हम रिकॉर्डिंग गलत कर लेते हैं कोई भी चीज़ की, किसी भी ट्रांजैक्शन की, तो हम उसे एरर्स एंड ओमिशन में डाल देते हैं। बीओपी क्राइसिस 1991 के क्राइसिस कैसे है, 1991 के क्राइसिस को बीओपी क्राइसिस क्यों कहा जाता है, ये सब हम इसमें पढ़ेंगे। देखिए 1990 अगर हमारे 1991 के क्राइसिस हुए थे तो वो हुए थे फिस्कल डेफिसिट की वजह से। फिस्कल डेफिसिट होता है कि हमारी स्पेंडिंग तो है ज़्यादा और हमारी अर्निंग है बहुत ही ज़्यादा कम, हम कमा कम रहे हैं, स्पेंड ज़्यादा कर रहे हैं। अब इसको फुलफिल करने के तीन तरीके होते हैं, या तो हम लोन ले लें, या हम नोट छाप लें, या फिर हम आरबीआई से ले लें। नोट छापना एक बहुत ही गलत तरीका है, क्योंकि हम अगर एक चीज़ नोट छापते जाएँगे, पैसा लोगों की जेब में भरते जाएँगे और इकोनॉमी बढ़ नहीं रही, गुड्स बढ़ नहीं रहे, तो ऑफकोर्स सी बात है खरीदने वाले ज़्यादा हैं, गुड्स है कम, तो गुड्स की प्राइस बढ़ती चली जाएगी और महंगाई आएगी। तो इसलिए हम जैसे मान लीजिए हमने आरबीआई से लिया। अब 1991 में क्या हुआ था, आरबीआई के पास फॉरेन रिजर्व्स हो गए थे ख़त्म। फॉरेन रिजर्व एक बॉक्स है जिसमें डॉलर्स रहते हैं।
वो ख़त्म हो गए। अब हम कंट्रीज से एक्सपोर्ट तो कर रहे हैं लेकिन हम उनको चुका नहीं पा रहे, हम इंपोर्ट कर रहे हैं लेकिन हम उनको चुका नहीं पा रहे और एक्सपोर्ट है हमारे कम। अब जब हम उनको चुका ही नहीं पा रहे हैं तो हमारी कंट्री में डेफिसिट हो गया ज़्यादा, हमारी कंट्री में डेबिट ज़्यादा हो गया, क्रेडिट आ ही नहीं रहा। तो इस वजह से हमारे फिस्कल डेफिसिट आ गए, जिसकी वजह से डेबिट ज़्यादा होने की वजह से बीओपी में डेफिसिट आ गया। मैंने आपको बताया बीओपी में दो चीज़ आ सकती है, या तो सरप्लस या डेफिसिट, और डेफिसिट आ गया। तो इसीलिए इसको बीओपी क्राइसिस भी कहते हैं। और इसी के लिए हम फिर आईएमएफ के पास गए थे। आईएमएफ ने हमें सजेस्ट किया था कि आप रिफॉर्म्स लाएं और 1991 के रिफॉर्म्स भी ऐसे ही आए थे। आई होप सो आपको वीडियो अच्छा लगा हो।